कोई भी अन्य समिति इस मामले में सारे दोषी को वैध ठहराने और दोषियों को दोषमुक्त कराने की कवायद के अलावा और कुछ नहीं होगी।
आखिर क्या है मोदी और अडानी के रिश्ते, इस पर तमाम सवाल इस वक्त खड़े हो रहे हैं, जहां विपक्ष ने साफ तौर पर कह दिया कि मोटा भाई मोदी को बचाने का प्रयास कर रहे हैं और मोदी मोटा भाई को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता, स्वागत है आपका SPN9NEWS में। दर्शकों, आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में अडानी का मामला पहुंच चुका है, जहां सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि हम बारीकियों से जो है हर एक बिंदु पर चर्चा करेंगे और हिंडनबर्ग की जो 400 पन्ने की रिपोर्ट है उसको खंगालने का पूरा प्रयास करेंगे। वहीं आपको बता दें कि जयराम रमेश ने साफ तौर पर कह दिया था कि 16 तारीख को मैंने जो ऐलान किया था वही हकीकत में बदलता हुआ नजर आ रहा है। पहले आप इस वीडियो को सुनिए।
कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी मन बना ली है कि एक समिति का गठन होगा और अडानी के मामले में सीमित तौर तक जो सेबी के कानून हैं और सेबी के नियम हैं, क्या उनका उल्लंघन हुआ है कि नहीं, वो समिति उसकी जांच करेगी। मैंने 16 तारीख को ही कहा था, ये लंबा एक पेज का वक्तव्य मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा, पर अंतिम तीन लाइन मैं सिर्फ पढ़ूंगा क्योंकि वो आज भी वो मायने रखता है। आज जो निर्णय आया है, समिति का गठन हुआ है, समिति के सदस्यों का नाम भी निकला है, फिर भी उसके बावजूद जो मैंने 16 फरवरी को कहा था वो अंतिम तीन लाइन में पढ़ूंगा। यदि प्रधानमंत्री और उनकी सरकार को इस मामले में जवाबदेह ठहराना जाना है तो जेपीसी के अतिरिक्त कोई भी अन्य समिति इस मामले में सारे दोषी को वैध ठहराने और दोषियों को दोषमुक्त कराने की कवायद के अलावा और कुछ नहीं होगी। If the Prime Minister and the government are to be held accountable, any committee other than a JPC will be nothing but an exercise in legitimization and exoneration.
तो सुना आपने इस वीडियो को। इस वीडियो को सुनने और देखने के बाद आपको पता लग गया होगा कि जयराम रमेश ने जिस तरीके से जेपीसी की मांग की थी उसको अभी सुप्रीम कोर्ट ने बहाल नहीं किया है। लेकिन साफ तौर पर देखा जाए जिस तरीके से अडानी ने यह कहा था कि सत्य ही जीतेगा, तो उसी को बात को लेकर यहाँ पर जो है जयराम रमेश ने कह दिया है कि अब तारीख नजदीक आएगी कि यहाँ पर भाई और भाई का खुलासा हो जाएगा। लेकिन देखना होगा कि क्या सच में अडानी और मोदी भाई भाई हैं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9NEWS।